मुंगेर में एचडीएफसी बैंक से बिना उपभोक्ता की स्वीकृति के डाक से क्रेडिट कार्ड भेज दिया गया। वहीं जब उपभोक्ता क्रेडिट कार्ड को रद्द कराने पहुँचा तो एक बैंक कर्मी ने एक मोबाइल नंबर देते हुए कॉल करने को कहा। जब उपभोक्ता ने कॉल किया तो उधर से ओटीपी बताने को कहा गया। जैसे उपभोक्ता ने ओटीपी बताया, उसके खाते से एक लाख छह हजार रुपए निकल गए। इतना ही नहीं, बैंक की लापरवाही के कारण तीन महीने बाद आज पीड़ित साइबर थाने में लिखित शिकायत कर सका है। ये मामला जमालपुर थाना क्षेत्र के ब्रह्मस्थान सदर बाजार निवासी कन्हैया मंडल का खाता अवंतिका मोड़ स्थित एचडीएफसी बैंक में है, जिसका संचालन उसकी पत्नी प्रीति रानी करती है। वहीं कन्हैया मंडल ने साइबर थाने में ठगी की लिखित शिकायत की है, जिसमें आवेदन में कहा गया है कि 4 जुलाई 2024 को बैंक से कॉल आया और बताया गया कि उनके नाम से क्रेडिट कार्ड निर्गत कर दिया गया है, डाक से घर पर भेज दिया गया है, जबकि उन्होंने क्रेडिट कार्ड के लिए बैंक में आवेदन तक नहीं दिया था। उसकी पत्नी बैंक गई और क्रेडिट कार्ड को रद्द करने को कहा। तब एक कर्मचारी गौरव कुमार ने एक मोबाइल नंबर दिया और कहा कि इस पर कॉल कर क्रेडिट कार्ड रद्द करवा लो। जिसके बाद महिला ने कॉल किया तो उधर से जवाब मिला कि एक ओटीपी आएगा, वो बताइएगा। महिला ने ओटीपी बताया और कुछ देर में खाते से एक लाख छः हजार रुपये निकासी का मैसेज आ गया। वहीं 25 जुलाई को उसके खाते से राशि की निकासी कर ली गई। उसकी पत्नी शाखा प्रबंधक से मिली है। शाखा प्रबंधक ने कहा है कि आपकी शिकायत दर्ज कर ली गई है, आपके मोबाइल पर मैसेज या कॉल आएगा, लेकिन ना तो क्रेडिट कार्ड बंद हुआ, ना ही इसके लिए कोई कॉल व मैसेज आया। वहीं इस मामले में यातायात डीएसपी साथ साइबर थानाध्यक्ष प्रभात रंजन ने बताया है कि एक लाख छह हजार ठगी का लिखित आवेदन दिया गया है, प्राथमिकी दर्ज कर जांच की जाएगी। बैंक कर्मियों से भी इस संबंध में पूछताछ की जाएगी।
सर एक साइबर फ्रॉड का मामला।
एक कन्हैया मंडल जी हैं ब्रह्म स्थान सदर बाजार जमालपुर के, जिन्होंने एक आवेदन दिया है कि इनका खाता एचडीएफसी बैंक जमालपुर में है और ये नियमित खाता धारक हैं। इनकी पत्नी जो है सारा खाता का काम देखती हैं क्योंकि ये कार्य में व्यस्त रहते हैं और इनके मोबाइल नंबर पर दिनांक चार सात चौबीस को एक कॉल आता है कि आपके नाम से क्रेडिट कार्ड निर्गत हो गया है, आपके घर पर पोस्ट के द्वारा भेज दिया गया है। कन्हैया जी ने अपनी पत्नी प्रीति रानी से पूछा कि क्या तुमने क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई किया था क्या? तो उन्होंने कहा नहीं, मैंने कोई अप्लाई नहीं किया है। तब यह बैंक जाकर पूछताछ किए तो बैंक में एक कर्मचारी हैं जो नाम इनके द्वारा दिया गया है गौरव। तो गौरव ने इनको एक मोबाइल नंबर दिया, कहा कि आप क्रेडिट कार्ड रद्द करवाने के लिए इस पर कॉल करें।
और इनके द्वारा बताया गया कि उस नंबर पर कॉल करने के बाद ओटीपी की मांग की गई और कुल एक लाख छः हज़ार रुपये इनके खाते से कट गया है, यानी इनके साथ धोखाधड़ी हो गई। ये फिर उसके बाद बैंक के शाखा प्रबंधक से भी मिले और अपनी समस्या बताई तो बैंक के शाखा प्रबंधक ने कहा कि ऑनलाइन कंप्लेन दर्ज कर दिया गया है और आपका मामला सुलझ जाएगा, आपके मोबाइल नंबर पर मैसेज या कॉल आएगा। लेकिन ऐसी कोई बात नहीं हुई। हार थक कर कन्हैया कुमार ने आवेदन साइबर थाना को दिया है। हम लोग प्राथमिकी दर्ज कर अनुसंधान करेंगे और आगे की कार्रवाई करेंगे।
खाता तो उसी का है ना कन्हैया का ना।
खाता हाँ।